आज वो दिन आही गया जिसका हम सभी फरवरी से इंतिजार कर रहे थे मैं मन की बात के माध्यम से एक बार फिर आपके बीच अपने परिवार जनों के बीच आया हूँ एक बड़ी प्यारी सी उकती है इती विदा पुनर मिलनाय इसका अर्थ भी उतना ही प्यारा है मैं विदा लेता हूँ फिर मिलने के लिए इसी भाव से मैंने फरवरी में आपसे कहा था कि चुनाव नतीजों के बात फिर मिलूँगा और आज मन की बात के साथ मैं आपके बीच फिर हाजिर हूँ उम्मीद है आप सब अच्छे होगे घर में सब का स्वास्त अच्छा होगा और अब तो मौन सुन भी आ गया है और जब मौन सुन आता है तो मन भी आनदित हो जाता है आज से फिर एक बार हम मन की बात में ऐसे देश वास्तों की चर्चा करेंगे जो अपने कामों से समाज में देश में बड़लाव ला रहे हैं हम चर्चा करेंगे हमारी समरुद्ध सांसकूर्ति की गवरोशाली इतिहास की और विक्सित भारत के प्रयास की साथियों फरवरी से लेकर अब तक जब भी महने का आखरी रववार आने को होता था तब मुझे आपसे इस समवाद की बहुत कमी महसूस होती थी लेकिन मुझे ये देखकर बहुत अच्छा भी लगा कि इन महनों में आप लोगों ने मुझे लाखों संदेश भेजे लेकिन मन की बात का जो स्पिरीट है देश में समाज में हर दिन अच्छे काम निस्वार्थ भावना से किये गए काम समाज पर पॉजिटिव असर डालने वाले काम निरंतर चलते रहे चुनाव की खबरों के बीच निश्चित रुप से मन को छू जाने वाली ऐसी खबरों पर आपका ध्यान गया होगा कि अच्छे काम